हेलो गाइस, laxmi kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ राजस्थान के अंदर बनाई जाने वाली प्रसिद्ध कढ़ी। वैसे तो राजस्थान के अलग अलग क्षेत्रों के अंदर अलग अलग तरीके से कई प्रकार से कढ़ी बनाई जाती है, लेकिन मेरे यहाँ पर मेरे घर में बनाई जाने वाली मैं कढ़ी बनाने की आपको विधि ज़रूर बताऊंगी। तो इसके लिए आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और वीडियो को लाइक भी कर देना। तो अब देरी नहीं करते हुए मैं आपको कढ़ी बनाने की विधि बताऊंगी। साथ में मैं आपको बताऊंगी इसके अंदर और क्या-क्या ऐड करना है। तो मैंने दो छोटे चम्मच साबुत जीरा ले लिया है और लहसुन को दरदरा कूट कर तैयार कर लिया है। ये राई ली है और बाजरे का आटा आप गेहूं का भी ले सकते हो और बेसन भी ले सकते हो। और ये सात से आठ Hare pyaj है जिसको मैंने पानी से साफ कर इस तरह से कट कर कर रख लिया है। अब देसी चूल्हे के ऊपर कढ़ाई को गर्म होने के रख, के लिए रख देना है। कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेना है। जब ये कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाएगी तब आप इसके अंदर सब्जी ऑयल ऐड कर देना है। और ये सब्जी ऑयल को मैंने तीन चम्मच बड़े वाले ऐड कर दिए हैं और इस ऑयल को भी अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तब इसके अंदर ऐड कर देने हैं जो साबुत जीरा लिया है उसको ऐड करेंगे। तो मैंने साबुत जीरा ऐड कर दिया है और जीरे को ब्लैक होने देंगे। और साथ में ही मैंने एक छोटा चम्मच राई को ऐड, ऐड कर दिया है। इसे भी हम जीरे के साथ एकदम से ब्लैक होने देंगे। और जब ये अच्छे से ब्लैक हो जाएगा तो इसके अंदर जो सब्जी मसाला लिया है उसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। सब्जी मसाला जो किचन के अंदर रोज़ यूज में लेते हैं वही है। और इसके अंदर भी थोड़ा पानी डालना है ताकि सब्जी मसाले अच्छे से पककर तैयार हो जाए और जले भी नहीं। सब्जी मसाले को अच्छी तरह से मैंने पकाकर तैयार कर लिया है।
अब मैं इसके अंदर ऐड कर दिए Hare pyaj और इसे भी अच्छे से मिला देना है। और जब ये मिल जाए तो इसके अंदर मैंने छाछ को ऐड कर दिया है। साथ में इसके अंदर मैं ऐड कर दिए, कर दिया है बाजरे का आटा। बाजरे के आटे से कढ़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है और आप इसके अंदर गेहूं का आटा भी ऐड कर सकते हो और बेसन ऐड करना चाहो तो उसका भी घोल बनाकर तैयार कर कर इसके अंदर डाल सकते हो। और इसको अच्छी तरह से चमचे को चलाते रहना है ताकि ये कढ़ी है वो फटे नहीं। लगे लगातार चमचे को चलाते रहना है और इसके अंदर लहसुन को ऐड कर देना है। इस तरह चलाने के बाद आप कई देर तक चलाओगे तब इस ये कढ़ी बनकर अच्छे से तैयार हो जाएगी। और इस कढ़ी को आप बाजरे की रोटी के साथ खाओगे तो खाने में कढ़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगी। वैसे तो कढ़ी को आप पराठे के साथ या गेहूं की रोटी के साथ भी खा सकते हो। और यदि आपको कढ़ी पसंद हो तो आप कढ़ी को छाछ की जगह भी पी सकते हो, लेकिन इसके अंदर मिर्ची को कम डालना है। अब ये कढ़ी अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। मैं आपको एक कटोरी के अंदर डालकर दिखा रही हूँ। ये कढ़ी इस तरह से बन गई है।